स्टीयम शिवराज सिंग चोहान का बड़ा एलान पंचायत सचीबों को मिलेगा सात्वा वेतनमान रेगुलर करमचारियों जैसी मिलेंगी सुभिधाएं रिटायर्मेंट पर तीन लाक रुपे भी देगी सरकार मुझे कहलो बने ये कहा है कि करमचारियों को वेतन मिले की तारीख तै नहीं है अब अगर वेतन ना मिले तो कोई काम क्या करेगा और इसलिए ये सुनिश्चित करेंगे कि एक तारीख को आपका वेतन निश्चित तोर पर आपको मिल जाए पंचार सचे मित्रो आप सब को साथवे बेतन मान का लाव तद्काल प्रभाव से दिया जाएगा और इसके साथ पंचार सच्वों को समयमान बेतन मान भी दिया जाएगा भगवान ना करे लेकिन कई बार असमे काल के गाल में हमारे साथ ही चले जाते हैं ऐसे में भगवान ना करे कभी इसकी जुगत पड़े लेकिन अगर ऐसी परिस्थिती बनती है तो पंचार सच्वों की मृत्यू पर उनके आस्षतों को अनुकंपा न्युक्ती दे दी जाएगी उसके नियम अतंत सरल कर दिये जाएगी पंचार सच्वों को सेवा निब्रित होने पर एक मुस्त तीन लाख रुपे की रासी देने का काम किया जाएगा PCO के पदों पर न्युक्ती के समय 50% आरक्षन ग्राम पंचार सच्वों को दिया जाएगा पंचार सच्वों मित्रों को 5 लाख रुपे का दुरगटना पर स्वास्त भीमा योजना वो भी किया जाएगा पर मैं एक बात मानता हूं कि हम सास की सेवा में हैं तो सास की सेवा में कैसे बाकी सेवकों को चुट्टी मिलती है अवकास मिलता है बाकी स्विधाई मिलती है मैं जानता हूँ एक समय था तब आपका बेतन केबल 500 रुपया हुआ करता था आप में से कई लोग भूले नहीं होंगे इसको बढ़ा के 1250 रुपया किया गया है और फिर धीरे धीरे बढ़ाते हैं बढ़ाते हैं क्योंकि दिग्जी राजा ने तो 500 रुपया ही में रखा था उनने गुरू जी भी 500 रुपया में रखे थे अब पंचाज सचिब भी 500 रु काना नहीं है तो पंच जन्ता की सेवा कासे करें और इसलिए मैं आज ये फैसला कर रहा हूं कि निमित कर्मचारियों के समान आपको सारी सुविधाय देने की प्रिक्रिया प्रारम्व की जाएगी ताकि सारी सुविधाय मैं न्यू पैंशन के आप सब को दी जा सके अधर में आपको नहीं जोड़ूँगा मैं